राश्ट्रिय शेक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशद के केंद्रिय शेक्षिक प्राध्योगी की संस्थान द्वारा प्रस्तुत है श्रिंखला कविता मंजरी इस श्रिंखला में सुनते हैं प्रसिद कवी नरेंद्र शर्मा की कविता नेंद उचट जाती है आईए सुनते हैं कवी नरेंद्र शर्मा की कविता नेंद उचट जाती है का भाव वाचन जब तब नीन्द उचट जाती है पर क्या नीन्द उचट जाने से रात किसी की कट जाती है देख देख दुस्वप्न भयंकर चौक चौक उठता हूँ डरकर पर फीतर के दुस्वप्नों से अधिक भयावै है तम बाहर आती नहीं उचा बस केवल आने की आखट आती है देख अंधिरा नैन दूखते दुष्चिन्ता में प्राण सूखते सन्नाटा कहरा हो जाता जब जब श्वान शिगाल भूखते भीत भावना भोर सुनहली नैनों के ना निकट लाती है मन होता है फिर सोजाओं मन होता है फिर सोजाओं केहरी नित्रा में खोजाओं जब तक रात रहे धरती पर चेतन से फिर जड़ हो जाओं उस करवट अकुलाहत थी पर नीद न इस करवट आती है करवट नहीं बदलता है तम मन उतावले पन में अक्षम जगते अपलक नयन बावले थिर न पुतलिया निमिशके थम सास आस में अटकी मन को आस रात भर भटकाती है जाग्रिती नहीं अनित्रा मेरी नहीं कई भवनिशा अंधेरी अंधकार केंद्रित धरती पर देती रही ज्योती चक फेरी अंतर नैनों के आगे से शिला नतम की हट पाती है अभी आप सुन रहे थे ये कविता विशे विशेशग्य डॉक्टर लाल्चंद राम संयोजन डॉक्टर अभैकुमार कविता वाचन सुचित्रा गुप्ता ध्वन्यंकन बटिलैंग लिंग्डो निर्माण सहयोग विमलेश चौधरी ध्वनिसंपादन एवं निर्माण अजीत होरो ये कारेक्रम CIET-NCERT नई दिल्ली भारत के सौजन्ने से प्रस्तुत किया गया